प्रत्येक समाज त्योहारों के माध्यम से अपनी खुशी एक साथ प्रकट करता है। आप सब मेरी इस बात से हमेशा सहमत होंगे और मैं भारत का एक जागरूक नागरिक तथा पाइल जैसी बीमारी का डॉक्टर होने के नाते मैं यह अपना फर्ज समझता हूँ कि मेरे मरीज भी हमारे भारतीय संस्कृति में मनाए जाने वाले हर उस त्यौहार को उतनी ही खुशी और हर्ष उल्लास के साथ मनाएं। आज का एपिसोड मेरे उन व्यूअर्स के लिए है जो पाइल्स, फिशर, फिस्टुला जैसी बीमारियों से पीड़ित है या उन्होंने हाल ही में लेजर सर्जरी कराई है। pileslaser ये चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन पर क्लिक करें तथा लाइक और शेयर करें। पाइल से हमेशा के लिए छुटकारा पाए। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम डॉक्टर दीपक चौधरी, आपका मेरे इस चैनल पर हार्दिक स्वागत है। यदि आप आज पहली बार मेरे इस चैनल पर पधारे हैं तो सबसे पहले बेल आइकॉन को प्रेस करें जिससे कि मेरे रोचक एपिसोड आप तक पहुंच सके। हम सब जानते हैं कि हिंदू संस्कृति के बड़े त्योहारों में से दिवाली एक मुख्य त्यौहार है। दशहरे के बाद से ही घरों में दीपावली की तैयारियां शुरू हो जाती है। यह त्यौहार पूरे देश में पाँच दिनों तक बड़ी धूमधाम से मनाया जाता है। वैसे तो लोगों को हर साल दिवाली के त्यौहार का बेसब्री से इंतजार रहता है, लेकिन दो सालों के कोविड के कारण हर त्यौहार कुछ फीका सा हो गया था और चारों तरफ है बल्कि बीमारी का डर और किसी अपने को खोने का गम ने हम में से कुछ को ईश्वर के बहुत करीब ला दिया और कुछ हो तो ईश्वर से दूर कर दिया। पाइल स्पेशलिस्ट होने के नाते मैं अपने उन मरीजों से हाथ जोड़कर विनती करूंगा कि आने वाले दिवाली के त्यौहार पर हर उस हिंदू की तरह पूरी श्रद्धा के साथ लक्ष्मी पूजन की अवश्य करें। इसके बारे में आपको बताता हूँ क्यों क्यों आप करेंगे लक्ष्मी पूजा। लक्ष्मी यानी धन की देवी, सोच में पड़ गए ना? इसके बारे में डिटेल में जानने के लिए इस वीडियो को अंत तक अवश्य देखें और मेरी बात से सहमत हो तो इस वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें, अपने विचार कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। अमावस्या पर पड़ने वाले इस त्यौहार को अंधेरे पर प्रकाश की, अज्ञान पर ज्ञान की, बुराई पर अच्छाई की और निराशा पर आशा के जीत का प्रतीक माना जाता है। तो इसका मतलब यह हुआ कि आपको अपनी बीमारी के अंधकार से, मायूसी और डिप्रेशन से अच्छे स्वास्थ्य और खुशहाल जिंदगी की उजाले की तरफ भरना है। दूसरी बात, जिस तरह अज्ञान पर ज्ञान की विजय हुई थी उसी तरह आप भी, जी हाँ, पाइल्स जैसी दर्दनाक बीमारी के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी हासिल करें, जागरूक बने और अज्ञानता के अंधेरों को दूर करें, तभी तो आप अपनी सेहत का पूरी ज़िंदगी ख्याल रख पाएंगे। चौदह साल के वनवास के दौरान जब श्री राम निराशा से आशा की तरफ बढ़े और माँ सीता को वापस अपने साथ अयोध्या नगरी वापस आए, तो आप भी इस दिवाली पर खुद से वादा करें कि मुझे निराशा से आशा की तरफ बढ़ना है। तो उसे चलिए आप भी लक्ष्मी पूजा की धूमधाम से तैयारी कीजिए।
इस वर्ष दिवाली 4 नवंबर 2021 गुरुवार को मनाई जाएगी। यूँ तो दिवाली पूजा करने का सबसे शुभ समय सूरज के डूबने के बाद का माना जाता है। और आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि लक्ष्मी पूजा का शुभ मुहूर्त शाम छः बजकर नौ मिनट से रात को आठ बजकर बीस मिनट तक चलेगा। इस बार लक्ष्मी पूजा का शुभ मुहूर्त एक घंटे पचपन मिनट के लिए रहेगा। क्या आप जानना चाहेंगे कि दिवाली पर किस तरह माँ लक्ष्मी जी का पूजन करना चाहिए? विष्णु प्रिया देवी महालक्ष्मी, जिनकी दिवाली पर पूजा की जाती है, माता लक्ष्मी जी की पूजा करने से कर्ज से मुक्ति मिलती है और धन और समृद्धि बढ़ती है। तो आप सोच रहे होंगे कि मैं एक पाइल्स का रोगी लक्ष्मी जी की पूजा करके क्या हासिल करूंगा। मैं समझता हूं कि किसी भी रोग से पीड़ित इंसान को अपने इलाज में कितना सारा पैसा खर्चा करना पड़ता है। तो यदि आप माँ लक्ष्मी जी से प्रार्थना करें कि हे माँ, मुझे अच्छी सेहत का वरदान दे जिससे मैं आपसे धन और समृद्धि का आशीर्वाद भी पा सकूं, तो समझदार बनिए, माँ लक्ष्मी जी से अच्छी सेहत का आशीर्वाद भी मांगिए। पर आप तो जानते हैं कि दिवाली की रात लक्ष्मी माँ के साथ गणेश जी की भी पूजा अर्चना की जाती है, क्योंकि भगवान श्री गणेश सिद्धि बुद्धि और सभी बुराइयों और बाधाओं का नाश करने वाले हैं, वे अच्छे बुद्धि के दाता है। इसलिए दीपावली के दिन इनकी एक साथ पूजा करने से समस्त सुख समृद्धि की प्राप्ति होती है। तो मेरी सलाह माने और श्री गणेश जी से समृद्धि और आपके जीवन में आई सभी बाधाओं को नाश करने के लिए आशीर्वाद जरूर मांगे और विधिवत पूजा अर्चना अवश्य करें। पाइल जैसी बीमारियां तो आपको जीवन में आगे बढ़ने में एक बाधा की तरह ही महसूस होती है ना, तो फिर गणेश जी तो विघ्न विनाशक है। अब आप समझ ही गए होंगे कि मैं क्यों आपसे गणेश और लक्ष्मी जी की पूजा करने का अनुरोध कर रहा हूँ। चौमुखी दीपक जलाकर गणेश लक्ष्मी पूजा के साथ ही ज्ञान के देवी सरस्वती और धन के देवता कुबेर जी की पूजा भी जरूर करें। दिवाली पूजा सामग्री एक लकड़ी की चौकी, चौकी को ढकने के लिए लाल या पीला कपड़ा, देवी लक्ष्मी भगवान गणेश सरस्वती और कुबेर जी की मूर्तियाँ या चित्र, कुमकुम, चंदन, हल्दी, रोली और सबसे इम्पोर्टेंट बात अक्षता, पान और सुपारी साबुत नारियल, अगरबत्ती, दीपक के लिए घी, पीतल का दीपक या मिट्टी का दीपक, कपास के बत्ती, पंचामृत, बाद में गंगा जल, पुष्प, फल, कलश जल, आम के पत्ते, बाद में कपूर कलाव, साबुत गेहूं के दाने, दुर्वा घास, जनेऊ, धूप, एक छोटी झाड़ू और दक्षिणा जिसे हम नोट और सिक्के कहते हैं, आरती थाली। दिवाली की साफ सफाई करके अपने घर हर कोने को साफ करने के बाद गंगा जल छिड़के। लकड़ी की चौकी पर लाल सूती कपड़ा बिछाकर बीच में मुट्ठी भर अनाज रखे।
कलश को अनाज के बीच में रखें और पानी भरकर उसमें एक सुपारी, गेंदे का फूल, एक सिक्का और कुछ चावल के दाने डाल दें। कलश पर पांच आम के पत्ते गोलाकार आकार में रखें। बाईं तरफ देवी लक्ष्मी की मूर्ति और कलश के दाहिनी ओर में भगवान गणेश जी की मूर्ति रखें। एक छोटी थाली में चावल के दानों का एक छोटा सा पहाड़ बनाए। हल्दी से कमल का फूल बनाए, कुछ सिक्के डाले और मूर्ति के सामने रखे। अब माँ लक्ष्मी और भगवान गणेश को तिलक करें और दीपक जलाए। कलश पर भी तिलक लगाए। अब भगवान गणेश और लक्ष्मी को फूल चढ़ाए। पूजा के लिए अपने हथेली में कुछ फूल रखे। अपनी आंख बंद कर दिवाली पूजा मंत्र का पाठ करें। फूल को भगवान गणेश और लक्ष्मी जी को चढ़ा दे। लक्ष्मी जी की मूर्ति को पहले पानी से स्नान कराए स्नान कराए। इसे फिर से पानी और उसके बाद पंचामृत से स्नान कराए। एक साफ कपड़े से पोंछे और वापस रख दे। मूर्ति पर हल्दी, कुमकुम और चावल चढ़ाए। अगरबत्ती जलाए और नारियल, सुपारी, पान का पत्ता माता को अर्पित करे। देवी की मूर्ति के सामने कुछ फूल और सिक्के रखे। थाली में दिया जलाकर लक्ष्मी जी की आरती करें। आप सभी को अच्छी सेहत और सुख शांति की कामना के साथ आज का एपिसोड यही समाप्त करता हूँ। आप सभी दिवाली को ढेर सारी शुभकामनाएं और शुभ आशीष।